हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम चैप्टर थर्ड का लास्ट वीडियो लेक्चर देख रहे हैं, पार्ट फोर। ऑलरेडी तीन पार्ट में हमने इसको कवर किया है, चौथा पार्ट है आखिरी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है, आप जरूर इस वीडियो को देखें लास्ट तक में। तो इस वीडियो में हम बेसिकली चौथे पार्ट को देखने जा रहे हैं। इसमें क्या हम देखेंगे, फ्री एंड फेयर इलेक्शन, जिसको आप सुनते होंगे बहुत बार, इलेक्शन का फ्री एंड फेयर इलेक्शन होना चाहिए और क्वेश्चंस भी आते हैं। तो ये क्या है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है और ये कैसे हम अचीव करते हैं इंडिया में, स्पेशली कैसे इसको हम अचीव करने की कोशिश किया जाता है। और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में थोड़ा बहुत हम देखेंगे और डिबेट इलेक्टोरल रिफॉर्म्स क्या क्या हमने किए हैं आज तक और क्या क्या हमें करना चाहिए, और इलेक्टोरल रिफॉर्म्स यानी कि इलेक्शन प्रोसेस जो है उसमें कैसे रिफॉर्म लाया जाए। तो पहला है फ्री एंड फेयर इलेक्शन, मतलब बेसिकली डेमोक्रेसी की अगर बात करें तो फ्री एंड फेयर इलेक्शन बहुत होना जरूरी है। फ्री मतलब सभी उसमें पार्टिसिपेट कर सके, किसी पे बंदिश नहीं हो, सभी के लिए इक्वल क्राइटेरिया हो, ऐसा नहीं कि किसी डिस्क्रिमिनेशन हम कर सकें कर रहे हों। और फेयर इलेक्शन मतलब ट्रांसपेरेंट सिस्टम होना चाहिए, इम्पार्शियल एंड ट्रांसपेरेंट। तो इंडिया में इसको हम कैसे अचीव करने की कोशिश किया इंडिया ने, कॉन्स्टिट्यूशन ने। पहला universal franchise, right to contest and independent election commission, ये तीन इंपॉर्टेंट पिलर्स है जिससे कि हम इस चीज को हम अचीव कर पाए हैं। तो universal franchise क्या होता है बेसिकली, मतलब कि सभी adult सिटीजन जो है इंडिया में वो वोटिंग कर सकेंगे, मतलब कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है कि भाई वीमेन का डिस्क्रिमिनेशन या रेस का डिस्क्रिमिनेशन या कास्ट का डिस्क्रिमिनेशन, ये सब कुछ नहीं है। बस आपको क्या होना चाहिए, अठारह साल से ज़्यादा का एज होना चाहिए, आप वोटिंग करने को एलिजिबल है। तो ये कॉन्स्टिट्यूशन ने शुरू में ही अडॉप्ट किया था। 1989 तक क्या था, 21 साल का एज था, मतलब 21 साल से ऊपर होना चाहिए था आपको, लेकिन 1989 के बाद कॉन्स्टिट्यूशन को बदलाव बदलाया गया, उसमें जो है 18 साल कर दिया गया घटा करके कि 18 साल से ज़्यादा उम्र के लोग वोटिंग कर सकेंगे। तो इक्वलिटी एंड नॉन डिस्क्रिमिनेशन, सब इक्वल है वोटिंग करने के लिए, और नॉन डिस्क्रिमिनेशन से हमने कहा वीमेन, रेस, कास्ट किसी पे भी डिस्क्रिमिनेशन का मेथड नहीं है, डिस्क्रिमिनेशन का क्राइटेरिया नहीं है। दूसरा आता है, एक तो हो गया वोटिंग करने का अधिकार, दूसरा है कंटेस्ट करने का अधिकार। मतलब कि भाई वोटिंग तो कर सकते, कंटेस्ट भी कौन करे, ऐसा नहीं हो सिर्फ चुनने लोग ही कंटेस्ट कर सके, तो वही लोग हमेशा एमएलए एमपी बनेंगे। तो इसको भी कॉन्स्टिट्यूशन ने देखा, इसको कहा कि भाई सभी को राइट टू स्टैंड है, मैं सभी लोग खड़े हो सकते हैं इलेक्शन में, इसमें कोई भी income का रिस्ट्रिक्शन नहीं है, education का नहीं कि भाई आपको ग्रेजुएट होना है, ट्वेल्थ होना है, टेंथ होना है, class का नहीं है कि भाई अभी इसी class या gender के हो, तो सभी को इसमें आज़ादी दी गई। कुछ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, जैसे कि एज का है कि भाई आपको 25 साल होना चाहिए लोकसभा के लिए, ऐसे 30 साल अगर आपको राज्यसभा का लड़ना है तो इनडायरेक्ट इलेक्शन। उसके अलावा आप ऐसा नहीं है कि आपने दो से ज़्यादा साल अगर आपने सजा पाई हो तो आप उसके लिए एलिजिबल नहीं है, आपको सीट आप नहीं लड़ सकते हैं, ताकि ऐसे लोग क्रिमिनल लोग नहीं आ पाए ज़्यादा। उसके अलावा कुछ सिक्योरिटी डिपॉजिट आपको देना होगा, जो कि अगर आप जीत जाते हैं तो आपको वापस मिल जाता है।
तो ये भी जरूरी था कि भाई ऐसा नहीं हो कि ऐसे लोग खड़े हो जाए, कुछ सिक्योरिटी डिपॉजिट इलेक्शन कमीशन को आपको देना होगा। तो ये छोड़ के अगर आप देखें तो income या जेंडर या class का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं था। तो ये एक हमारा Free and Fair इलेक्शन की तरफ। तीसरा जो हमने अपनाया वो Independent Election Commission. तो सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि इलेक्शन कमीशन जो इंडिपेंडेंट होना चाहिए, किसी के दबाव में नहीं आए। तो Article 324 जो है संविधान का, उसमें Independent Election Commission के लिए अपना उन्होंने रखा। एक ये जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है आपका, कॉन्स्टिट्यूशन में ही इसके बारे में बताया गया है बहुत कुछ, और बहुत कुछ हमने बाद में फिर कानून के द्वारा उसमें उसके फंक्शन क्या होगा, कैसे होगा, उसको सरकार ने बनाया। कंपोजिशन की बात करूं अगर तो इसमें तीन मेंबर होते हैं, एक होता है चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दो उसको असिस्ट करने के लिए इलेक्शन कमिश्नर होते हैं, जो सभी लोग जब प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं, और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर जो है उसके लिए एडवाइस करता है कि भाई आप इनको अपॉइंट कीजिए, और प्रेसिडेंट उनके नाम पर मोहर लगाते हैं। बेसिकली शुरू में जो क्या था, एक एक मेंबर बॉडी था ये, सिर्फ एक इलेक्शन कमिश्नर थे। बाद में इसको देखते हुए कि बहुत ना ज़्यादा टास्क है, इसमें काम बहुत है, तो इसको मल्टी मेंबर बॉडी बनाया गया। स्टेट की बात करें अगर हम तो चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर होते हैं हर स्टेट में, जो कि generally IAS officer, senior IAS officer होते हैं वहाँ पे स्टेट में इलेक्शन को देखने रखने के लिए। और CEC and two election commissioner have equal power, तो यहाँ पे पावर का डिफरेंस नहीं है, दोनों तीनों को बराबर पावर है। बस ये जो है चीफ होते हैं एक तरह से हेड करते हैं कमीशन को, लेकिन जो डिसीजन होता है वो मेजोरिटी के बेसिस पर होता है। मान लीजिए तीन मेंबर है, किसी आ, दो की जो सहमति है किसी पे तो और एक की नहीं है, तो जो सहमति जिस पे है वो मेजोरिटी से पास हो जाएगा। अब हम आते हैं जो मेन पॉइंट, इंडिपेंडेंस आप कैसे देखेंगे कि इंडिपेंडेंट हो ये, तो इसके लिए कुछ प्रावधान रखे गए, प्रोविजन रखा गया कॉन्स्टिट्यूशन में भी। सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर, मतलब इनका टेन्योर फिक्स्ड होता है छः साल के लिए या सिक्सटी फाइव ईयर्स के लिए जब भी है, तो ऐसा नहीं आप बीच में हटा दीजिए इसको। रिमूव करने का एक लंबा प्रोसीजर है कि आप जो है उसको रिमूव कर सकते हैं। जो सुप्रीम कोर्ट के जज का रिमूवल का जो मेथड है, इसमें आपको स्पेशल मेजोरिटी चाहिए। बहुत आप देखेंगे आज तक कोई भी जज को रिमूव नहीं किया गया, इम्पीचमेंट नहीं लाया गया, एक बहुत ही लंबा एक टीडीएस कॉम्प्लेक्स प्रोसेस रखा गया है। तो इसीलिए ये जो है इनका टेन्योर जैसे आप कर सकते हैं फिक्स्ड और इंडिपेंडेंट टेन्योर होता है। अब हम बात करते हैं पावर्स ऑफ फंक्शन क्या क्या है, इनका क्या काम है और क्या क्या पावर दिया गया इनको। तो बेसिकली ये जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट पावर है इलेक्शन को लेकर के सारा कुछ मैनेज करना। इलेक्टोरल रोल्स जो होते हैं जिसमें कि वोटर लिस्ट होता है, कौन कौन से जो वोटर है उनका नाम जो लिस्ट होता है वो प्रिपेयर करना, उनको रिवाइज करना। मान लीजिए कोई नए वोटर अठारह साल से ऊपर हो गए, मान लीजिए पिछले साल इलेक्शन, जो पिछले बार इलेक्शन हुआ था उसके बाद अभी में कुछ नए लोग जुड़ के आए हैं, उनको जोड़ना, कुछ लोग डेथ हो गया तो उनको हटाना, ये सारा कुछ ये देखते हैं। जितने भी एलिजिबल वोटर्स को रजिस्टर करना ताकि कोई छूट नहीं जाए। टाइमिंग कब होगी इलेक्शन का डेट आप देखते हैं वो न्यूज में लोग अनाउंस करते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस के थ्रू कि भाई इस दिन इलेक्शन होगा, इस दिन शेड्यूल स्टार्ट होगा नॉमिनेशन, इस दिन आप नॉमिनेशन वापस ले पाएंगे, इस दिन काउंटिंग होगी, इस दिन वोटिंग होगा, ये सारा कुछ ये लोग डिसाइड करने का पावर जो इलेक्शन कमीशन का है।
Date of filing nomination, date of counting of vote, date of declaration, सारा कुछ ये डिसाइड शुरू में ही हो जाता है और इलेक्शन कमीशन इसको डिसाइड करती है। पूरे प्रोसेस के थ्रू जो है इलेक्शन कमीशन का पूरा पावर है, फुल पावर है कि वो free and fair poll conduct करा सके। एकदम इंडिपेंडेंट है ये, काफ़ी ज़्यादा पावर इनके पास आती है। इनका अगर हो, इनको लगे कि कोई कहीं पे वोटिंग सही से नहीं हुई है, कहीं पर दंग, दंगा हो गया, कुछ ना वोटिंग सही से नहीं हो पाई है, तो उसमें वो उनको पावर है कि वो वोटिंग को कैंसिल कर सके। वोटिंग अगर हो चुकी है ऑलरेडी तो उसको कैंसिल कर दे, या नहीं हुई है तो उसको पोस्टपोन कर दे कि भाई अगले डेट को होगी, ताकि फेयर इलेक्शन हो सके। रिकाउंटिंग का भी ऑर्डर है इनको कि रिकाउंट अगर करवाना चाहे तो रिकाउंट भी करवा सकते हैं। Also implement model code of conduct, ये आपने पढ़ा होगा मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट। तो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में क्या है बेसिकली कि हर पार्टी को इसको आ, मानना है कि जो इलेक्शन जो है वो फ्री तरीके से हो, सभी को बराबर चांस मिले, कोई पॉलिटिकल पार्टी के पास ज़्यादा अगर सत्ता में है पार्टी, गवर्नमेंट में है, तो उसको अनड्यू फेवर नहीं हो। तो ये सारा कुछ मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में रखा गया है और हर कैंडिडेट, हर पार्टी को इसको फॉलो करना जरूरी है। नहीं अगर किया जाता है तो इलेक्शन कमीशन उसके अगेंस्ट एक्शन भी ले सकता है, लेती है। इसके अलावा पॉलिटिकल पार्टी को रिकॉग्निशन देना, रिकॉग्निशन मतलब नेशनल पार्टी है, अब देखते हैं नेशनल पार्टी का रिकॉग्निशन मिलता है किसी को, स्टेट पार्टी का रिकॉग्निशन मिलता है, तो इस तरह से रिकॉग्निशन जो है ये क्राइटेरिया बनाया है इलेक्शन कमीशन ने, उस क्राइटेरिया को अगर आप फुलफिल करते हैं तो इलेक्शन कमीशन आपको नेशनल पार्टी या स्टेट पार्टी डिक्लेयर करता है। उसके अलावा सिंबल जो है आप देखेंगे जैसे कि कांग्रेस का हाथ का है, बीजेपी का आपका कमल छाप है, तो ये सारा सिंबल जो है ये इलेक्शन कमीशन ही अलॉट करती है। उसके अलावा कैंपेन एक्सपेंडिचर जो आपको करने को मिलता है कि एक्सपेंडिचर एक लिमिट तक आप कर सकते हैं, वो लिमिट जो इलेक्शन कमीशन डिसाइड करती है और वो उसको देखती भी है कि भाई कोई आदमी ऐसा तो नहीं कि ज़्यादा पैसा खर्च कर रहा है, वोटर को इन्फ्लुएंस कर रहा है, कैश बांट रहा है, तो वो सब नहीं होना चाहिए। ये सारा कुछ देखना इलेक्शन कमीशन का काम है। Basically free and fair election होना चाहिए। उसके अलावा एडवाइजरी जुरिडिक्शन है कि मान लीजिए अगर किसी को हटाना है पार्लियामेंट एमपी और एमएलए को, तो उसके लिए इलेक्शन कमीशन जो एडवाइस करता है प्रेसिडेंट को, गवर्नर को कि भाई प्रेसिडेंट को कि आप इसको हटा सकते हैं, इलेक्शन कमीशन का एडवाइस लेना जरूरी है। ये ये भी एक पावर है इसके पास। उसके अलावा क्योंकि इलेक्शन कमीशन छोटा बॉडी है, आप मान लीजिए एक कमिश्नर है प्लस दो मेंबर तीन मेंबर की कमेटी है, ज़्यादा लोग नहीं है, तो इतने बड़े इलेक्शन ऑर्गेनाइज करने के लिए इनको पावर दिया गया है कि जो जिस स्टेट में इलेक्शन हो रहा है या मान लीजिए सेंट्रल इलेक्शन हो रहा है, तो जितने भी ऑफिसर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स हों या सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑफिसर हो, स्टेट गवर्नमेंट का ऑफिसर हो, वो सारे इन, इनके अंदर आ जाते हैं इलेक्शन के इलेक्शन के समय में। जिस समय इलेक्शन का डेट अनाउंस होता है उससे लेकर इलेक्शन कंप्लीशन तक, date of announcement of election और date of result result declaration, तो इस सब बीच में पूरा जो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स है वो इलेक्शन कमीशन के अंदर आते हैं। तो इलेक्शन कमीशन उसको उनको इलेक्शन का ड्यूटी देता है कि भाई आप ये करेंगे वो करेंगे, आपका ये रिटर्निंग ऑफिसर होंगे, आप डिप्टी रिटर्निंग ऑफिसर होंगे, आप एक्सपेंडिचर ऑब्जर्व करेंगे, ये सारा कुछ इलेक्शन कमीशन देखता है। और इलेक्शन कमीशन का फुल कंट्रोल होता है ट्रांसफ़र करने का भी, वो उनको ट्रांसफ़र कर सकता है, उनकी ट्रांसफ़र जो रोक सकता है, उनके अगेंस्ट एक्शन ले सकता है अगर वो कुछ ड्यूटी नहीं निभा रहे ठीक से। तो ये सारा कुछ पावर जो इलेक्शन कमीशन को दिया गया है काफ़ी अच्छे तरीके से। It is widely agreed election commission. और अभी आप देखें इलेक्शन अगर, तो इलेक्शन कमीशन अभी जो ज़्यादा इंडिपेंडेंट और असर्टिव हो गया है, क्योंकि धीरे धीरे उसने अपने पावर को यूज करना सीखा है, यूज किया है उस चीज़ को। तो जो 25 साल पहले अगर हम देखें तो उससे ज़्यादा आज इंडिपेंडेंट है इलेक्शन कमीशन और अपने पावर को सही तरीके से इस्तेमाल करता है और फ्री एंड फेयर इलेक्शन को कंडक्ट करवाता है। अब हम बात करें इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की, तो बहुत सारे रिफॉर्म्स ऑलरेडी हमने इंप्लीमेंट किए इंडिया में, जैसे कि 18 साल एज घटाना, इंडिपेंडेंस इलेक्शन कमीशन इंडिपेंडेंट करने के लिए और भी हमने कदम उठाए हैं, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन में ही दिया गया है कि सिक्योरिटी ऑफ टेन्योर होना चाहिए, increasing number of proposers and security deposit, ताकि जो ऐसे वैसे लोग वो भी खड़े नहीं हो जाए, उनको सिक्योरिटी डिपॉजिट चाहिए। और प्रपोजर्स क्या होते हैं कि भाई आप अगर इलेक्शन लड़ रहे हैं तो आपका साथ में दस दस लोग का समर्थन होना चाहिए वोटर का, ऐसा नहीं आप आपको जब वोटिंग वोटिंग हो आपको एक भी वोट ना मिले, ऐसा नहीं हो। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रिफॉर्म था अभी जो इम्प्लीमेंट हुआ हुआ है, इसके साथ जो वीवीपैट आप देखते हैं, वोटर वेरीफाइबल पेपर ट्रेल जो है, तो ये सारा कि इलेक्शन ट्रांसपेरेंट हो, लोगों को शक नहीं हो। पहले काउंटिंग में टाइम लगता था, पेपर बैलेट पेपर में क्या होता था कि कोई भी मार के चिपका देता था उसमें, वैसा नहीं हो, ये स्ट्रॉन्ग मशीन होती है, इसको कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकता है। Restriction of contesting from from more than two constituency, मतलब दो कंस्टिट्यूएंसी से ज़्यादा आप कंटेस्ट नहीं कर सकते एक इलेक्शन में, आप दो ही में मैक्सिमम कंटेस्ट कर सकते हैं एक आदमी। पहले क्या था, एक आदमी दस में कंटेस्ट करते थे, इससे क्या होता था कि आप एक सीट रखते हो, बाकी नौ सीट पे फिर से इलेक्शन कंडक्ट करवाना पड़ता है। बाई बाई इलेक्शन जो है आपको कंडक्ट करने का टाइम लिमिट दे दिया गया, छः महीने के अंदर अंदर आपको, जैसे वैकेंसी होती है, कोई मर जाता है या कुछ सीट खाली होती है, तो छः महीने के अंदर अंदर आपको कंडक्ट करवा लेना है। इलेक्शन एक्सपेंडिचर जो उस पर लिमिट कर दिया गया है। एग्जिट पोल या ओपिनियन पोल जो होते हैं उसको आप नहीं दिखा सकते हो इलेक्शन के डेट अनाउंसमेंट से इलेक्शन के रिजल्ट तक, कि ये यहाँ पे आपका, सॉरी इलेक्शन रिजल्ट नहीं, इलेक्शन के जो लास्ट इलेक्शन डेट जिस दिन हुआ है, वोटिंग हुई है, उसके उसे 48 आवर 24 आवर तक आप नहीं दिखा सकते हो। अवेयरनेस क्रिएशन, इसमें इलेक्शन कमीशन काफ़ी अवेयरनेस भी क्रिएट करती है वोटर के बीच में कि आप आइए वोट जरूर दीजिए, आपका वोट कीमती है। उसी लिए ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी को रखा गया है नेशनल वोटर्स डे, आपको वोट देना आपका अधिकार कैसे है, ये सब कुछ। उसका declaration of criminal antecedent assets etcetera by candidate, ये भी रखा गया है कि भाई अगर आपका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड है तो आपको डिक्लेयर करना है अपने नॉमिनेशन में, ताकि लोग आपके बारे में जान पाए कि भाई ये क्रिमिनल है, मुझे इसको वोट देना है कि नहीं देना है, आपकी कितनी एसेट्स है, कितना एसेट बढ़ा है घटा, ये लोग जान पाए। तो ये सारा कुछ आपको कैंडिडेट को अब डिक्लेयर करना पड़ता है।
इसके अलावा बहुत सारे इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जो है सजेस्ट किए जाते हैं कि और हमें ज़रूरत है लेने की, जैसे कि हम पीआर सिस्टम की तरफ जा सकते हैं ताकि जो है जो छोटी पार्टियां हैं उनको रिप्रेजेंटेशन मिल सके, जो माइनॉरिटी उनको रिप्रेजेंटेशन मिल सके। उसके अलावा वीमेन को रिजर्वेशन वन थर्ड सीट बहुत दिन से चल रहा है बिल, वीमेन रिजर्वेशन बिल जो कभी पास नहीं हुआ, तो ये ये एक इंपॉर्टेंट रिफॉर्म जो लिया लाया जा सकता है। स्ट्रिक्टर प्रोविजन, जैसे कि आप, आप देखें मनी का रोल देखें तो अभी भी आप एडीआर जो है ये एनजीओ है, इसका रिपोर्ट अगर आप देखेंगे तो ये हमेशा देखा जाता है कि बहुत सारे पैसा जो खर्च होता है इलेक्शन के समय में, ब्लैक मनी खर्च होता है, इलेक्शन कमीशन उसको रोक नहीं पा रहा है, तो इसको रोकने की ज़रूरत है कि पैसे का कंट्रोल जो है कम से कम हो, ताकि जो गरीब जो है, जो छोटी पार्टियां हैं वो भी अच्छे से इलेक्शन कंटेस्ट कर सके, वो बराबरी से इलेक्शन कंटेस्ट कर सके। तो इस चीज़ को एक बहुत बड़ा रिफॉर्म जो है इसके लिए हमेशा सजेस्ट किया जाता है कि इसको स्टेट फंडिंग किया जाए, क्योंकि स्टेट जो है गवर्नमेंट जो है फंडिंग करे इलेक्शन का कि भाई ठीक है पचहत्तर लाख जो है स्टेट फंड करेगा, आप अपने एंड से कोई पैसा नहीं लगा सकते हैं। ये सब कुछ कुछ मेथड जो अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं हुए हैं। Candidate with any criminal cases should be barred, ये भी एक रिफॉर्म्स के लिए आप लिख सकते हैं कि भाई कोई भी क्रिमिनल केस अगर आपके अगेंस्ट है या हीनियस क्राइम का केस है तो उस केस में आपको इलेक्शन लड़ने का नहीं दिया जाना चाहिए। अभी क्या है कि सिर्फ दो साल का, अगर दो साल से ज़्यादा आपको सज़ा हुई है तभी आपको बार किया जाएगा, लेकिन ऐसा आ, कहना है कि दो बहुत बार केसेज में क्या होता है अपील होती रहती है तो कभी भी कन्विक्शन नहीं होता है, तो इस केस में ऐसा नहीं आ, किया जा सकता है। Complete ban on use of caste and religious appeals, अभी भी जो है कास्ट के बेसिस पर धर्म के आधार पर आप अपील नहीं करें, भाषण में नहीं रखें, इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करना चाहिए। Law to regulate functioning of political parties and ensure that function transparent democratic manner. तो पॉलिटिकल पार्टीज भी जो है आरटीआई के अंदर में नहीं आती है अभी आप देखें तो इसको आरटीआई के अंदर में लाना, उनका कैसे वो कैंडिडेट को चुनते हैं, कैसे वो इलेक्शन एक्सपेंडिचर होता है, उनका मीडिया कैंपेन कैसे होता है, उस सब चीज़ों को ट्रांसपेरेंट करना भी एक उतना ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है पार्टी को देख करके अपना वोट डालते हैं। तो ये रिफॉर्म जो है सजेस्टेड रिफॉर्म में आप डाल सकते हैं, वे फॉरवर्ड में या सजेशन में आप अपने आंसर में लिख सकते हैं इनको। उसके अलावा लीगल रिफॉर्म्स तो ये हो गए। इसके अलावा जो बेसिकली जो ज़रूरी है कि लोग को विजिलेंट होना ज़रूरी है कि वो अपने वोट डालने के पहले पॉलिटिकल पार्टी के बारे में, कैंडिडेट के बारे में पूरी तरह से जांच पड़ताल करे, समझे उसके बारे में कि कैसा है वो, हमें किसको वोट देना चाहिए, कौन हमारे सही है, वो चीज़ देखनी ज़रूरी है। उसके अलावा जो पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस है या वॉलंटियर ऑर्गेनाइजेशन है, एनजीओ जो है, उनको एक्टिव होने की ज़रूरत है, और ताकि वो देख सके कि कोई इलेक्शन अगर वायलेट कर रहा है इलेक्शन का रूल्स तो उसको रिपोर्ट कर सके इलेक्शन कमीशन को, उसके अगेंस्ट, ताकि वैसी वो कार्रवाई फिर से नहीं करे, वैसा काम वो फिर से नहीं करे। तो ये बेसिकली लीगल रिफॉर्म से आगे जाकर हमें देखने की ज़रूरत है।
तो फ्रेंड्स ये था Election and Representation का पूरा चैप्टर जो चार पार्ट में हमने देखा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा जरूर लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। इसके आगे हम नेक्स्ट चैप्टर, चैप्टर फोर्थ को देखेंगे जो कि है द एग्जीक्यूटिव। Thank you.